नमस्कार मित्रों, वीडियो नंबर चार में आप पैसिव और एक्टिव tone control के बारे में जान चुके हैं। वीडियो नंबर पाँच में आरसी एक्टिव और रेजोनेंट टाइप, जिसमें इंडक्टिव गायरेटर, सिमुलेटेड गायरेटर और पैरामेट्रिक टाइप होते हैं, इनके बारे में बताया गया था। इसी वीडियो में मैंने Constant-Q Equalizer के बारे में भी आंशिक रूप से बताया था। आज हम इसी Constant-Q Equalizer के बारे में थोड़ा विस्तार से जानेंगे। पहले हम यह समझते हैं कि यह क्यू क्या है। क्यू यानी एक रेजोनेंट सर्किट का क्वालिटी फैक्टर। किसी बैंड पास फिल्टर की सेंटर फ्रिक्वेंसी और इसके माइनस तीन डीबी पॉइंट पर इस फिल्टर के बैंडविड्थ का अनुपात ही क्यू है। उदाहरण के लिए यह चित्र देखें, इसमें एक बैंड पास फिल्टर दिखाया गया है जिसकी सेंटर फ्रिक्वेंसी एक किलो हर्ट्ज़ है और यह इसके माइनस तीन डीबी पॉइंट पर एफ वन और एफ टू हैं जो आठ सौ इक्यानवे हर्ट्ज़ और ग्यारह सौ तेईस हर्ट्ज़ पर हैं। तो इसकी बैंडविड्थ F two minus F one यानी ग्यारह सौ तेईस माइनस आठ सौ इक्यानवे बराबर दो सौ बत्तीस हर्ट्ज़ हुई। अब क्यू पता करने के लिए centre frequency divide by bandwidth यानी एक हज़ार डिवाइड बाई दो सौ बत्तीस करना होगा। इसका उत्तर आया चार पॉइंट तीन एक, तो इस फिल्टर का क्यू हुआ चार पॉइंट तीन एक। साधारण Equalizer चाहे वह आर सी एक्टिव हो, एल सी आर टाइप हो या सिमुलेटेड गायरेटर टाइप, उनमें किसी फ्रिक्वेंसी बैंड के स्लाइडर की मैक्सिमम बूस्ट या मैक्सिमम कट पोजीशन पर उस फिल्टर की बैंडविड्थ सामान्य रहती है, परंतु थोड़ा कम बूस्ट या थोड़ा कट पोजीशन पर उसके बैंडविड्थ बढ़ जाती है, जैसा इस चित्र में दिखाया गया है। हरे रंग में इस फिल्टर की मैक्सिमम बूस्ट पोजीशन है, थोड़ा कम बूस्ट पोजीशन नीले रंग में है जहां इसकी बैंडविड्थ बढ़ी हुई है। लेकिन Constant-Q Equalizer में यह बैंडविड्थ कम या ज़्यादा नहीं होती, केवल उसका गेन ही कम या ज़्यादा होता है, जो यहाँ आप लाल रंग में देख रहे हैं। यही बढ़ी हुई बैंडविड्थ न केवल इस बैंड की रेस्पॉन्स को प्रभावित करती है, बल्कि उसके अगल-बगल के बैंड पास फिल्टर के रेस्पॉन्स पर भी असर डालती है। यह प्रभाव दस और इससे अधिक बैंड के Equalizer पर पड़ता है। जितने अधिक बैंड का Equalizer होगा, इस बढ़ी हुई बैंडविड्थ का असर भी उतना ही ज़्यादा होगा। दस प्लस दस बैंड के इस Equalizer में ऑक्टेव फिल्टर है, जिनमें एक से दूसरे फिल्टर की सेंटर फ्रिक्वेंसी दोगुनी या आधी होती है। पंद्रह बैंड के Equalizer में यह सेंटर फ्रिक्वेंसी दो बटा तीन ऑक्टेव पर है, बीस बैंड में यह एक बटा दो ऑक्टेव पर और तीस बैंड के Equalizer में यह एक बटा तीन ऑक्टेव की दूरी पर होती है। इस बढ़ी हुई बैंडविड्थ की कमी को दूर करने के लिए सबसे पहले रेन ने उन्नीस सौ बयासी में Constant-Q Equalizer को डिज़ाइन किया था। Constant-Q यानी जिसका क्वालिटी फैक्टर स्थिर रहे। कुछ और लोगों ने भी Constant-Q पर अपने अपने ढंग से काम किया है। यहाँ आज जो Equalizer आपसे मैं शेयर कर रहा हूँ उसका डिज़ाइन ESP से प्रेरित है, जिसमें मैंने कुछ बदलाव किए हैं। इसी सर्किट पर आधारित लगभग 10 साल पहले मैंने 15 प्लस 15 बैंड का Constant-Q Equalizer बनाया था, जिसका चित्र आप यहाँ देख रहे हैं। इस Equalizer को कमर्शियल पर्पज़ के लिए बनाया गया था। उस समय के अन्य Equalizer जैसे डॉड आदि के मुकाबले इसकी रेस्पॉन्स काफ़ी बेटर थी, क्योंकि वे सब Constant-Q नहीं थे। इसमें input और output दोनों ही बैलेंस थी और यह ड्यूल सप्लाई पर काम करता था। आज का यह 10 प्लस 10 बैंड का Equalizer भी उसी सर्किट पर आधारित है, केवल आपके लिए इसको सरल किया गया है। अब यह सिंगल सप्लाई पर काम करता है, क्योंकि ड्यूल सप्लाई के सर्किट में लगने वाले electrolytic capacitor bipolar होते हैं, जो सबको नहीं मिलते हैं। दूसरे, इसमें input और output unbalanced है, लेकिन इसकी रेस्पॉन्स पहले जैसे ही है। इसमें लगने वाली रेजिस्टेंस एक बटा चार वाट एक परसेंट की हैं और सभी capacitor electrolytic और 220 पीएफ को छोड़कर सभी पॉलिएस्टर या माइलर है। आप भी इसमें सेरेमिक capacitor ना लगाएं, क्योंकि सेरेमिक capacitor टेम्परेचर सेंसिटिव होते हैं, जिनकी वैल्यू अधिक टेम्परेचर पर कम हो जाती है। capacitor की जो वैल्यू लिखी है वे सब एक्यूरेट होनी चाहिए और उन्हें capacitor मीटर से मेज़र करके ही लगाना चाहिए। इनकी वैल्यू एक्यूरेट न होने से फिल्टर्स की सेंटर फ्रिक्वेंसी प्रभावित होगी। कंपोनेंट जितने एक्यूरेट होंगे उतने ही आपको एक्यूरेसी मिलेगी। टी एल जीरो सात चार और टी एल जीरो सात एक आई सी में बेस जीरो लगाएं। और ये हैं इसके पीसीबी। इन दोनों को अभी मैंने कनेक्टर से जोड़ा हुआ है। आप इस स्लाइडर वाले पीसीबी को फ्रंट पैनल पर फिक्स करें और दूसरे पीसीबी को चेसिस पर। इन दोनों को वायर द्वारा कनेक्ट करें, लेकिन वायर अधिक लंबी नहीं होनी चाहिए। इस Equalizer के बैंड पास फिल्टर्स को इस तरह से डिवाइड किया गया है। सबसे पहले लोवेस्ट बैंड की सेंटर फ्रिक्वेंसी 31 हर्ट्ज़ है, फिर बासठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ पचास, पाँच सौ, एक किलो हर्ट्ज़, दो किलो हर्ट्ज़, चार किलो हर्ट्ज़, आठ किलो हर्ट्ज़ और हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी 16 किलो हर्ट्ज़ है।
पहले मैंने इसमें लगे एलईडी व्यू मीटर की सप्लाई अलग बनाई थी, लेकिन सुविधा के लिए अब Equalizer सर्किट और एलईडी व्यू की सप्लाई एक ही कर दी है। इसकी पावर कंजप्शन 24 वोल्ट पर सिर्फ पैंसठ मिली एम्पेयर है। 909 वोल्ट 150 मिली एम्पेयर के ट्रांसफार्मर से 0.18 लेकर इसे चलाया जा सकता है। रेगुलेटेड सप्लाई की इसमें ज़रूरत नहीं है। इस Equalizer का गेन प्लस माइनस बारह डीबी है। 24 वोल्ट डीसी पर मैक्सिमम बूस्ट पोजीशन पर इसकी output 8 वोल्ट आरएमएस है बिना किसी क्लिपिंग के, और मैक्सिमम input 1.4 वोल्ट आरएमएस है। अगर अधिक output की ज़रूरत ना हो तो आप इसे कम वोल्ट पर भी चला सकते हैं। 18 वोल्ट डीसी होने पर भी यह ठीक काम करता रहेगा। इसके एलईडी की सेंसिटिविटी अभी मैंने 1.5 वोल्ट output के लिए एडजस्ट की है। इसमें लगे प्रीसेट से इसे बदल भी सकते हैं। और अंत में अब इसके पैरामीटर्स को चेक करते हैं। ये हैं इसके दोनों पीसीबी जिनको मैंने कनेक्टर से जोड़ा है। आपने ये कनेक्टर नहीं लगाने हैं। अब इसमें input, output और सप्लाई जोड़ दी गई है। सभी स्लाइड कंट्रोल्स को सेंटर पोजीशन पर करते हैं। सबसे पहले हम इसका फ्लैट फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स चेक करेंगे। ये है एक किलो हर्ट्ज स्क्वायर वेव की output सभी फिल्टर कंट्रोल्स के सेंटर पोजीशन पर। यह परफेक्ट स्क्वायर वेव है, इसमें कोई शार्प एज या डंप नहीं है। अब एक किलो हर्ट्ज साइन वेव पर डीबी मीटर को ज़ीरो डीबी के लिए कैलिब्रेट किया है। अब इसकी फ्लैट फ्रिक्वेंसी बैंडविड्थ चेक करते हैं। पहले हाई साइड की चेक करेंगे। यह है 20 किलो हर्ट्ज पर इसकी रिस्पॉन्स जो माइनस पॉइंट पाँच डी बी है। बत्तीस किलो हर्ट्ज पर इसका रिस्पॉन्स है माइनस वन डी बी और पचास किलो हर्ट्ज पर है ये माइनस दो डी बी। और अब इसका लो साइड देखेंगे। दस हर्ट्ज पर ही है पॉइंट वन डी बी, बीस हर्ट्ज पर है ज़ीरो डी बी। अब मैक्सिमम बूस्ट चेक करने के लिए ज़ीरो डी बी पर कैलिब्रेट करते हैं। एक किलो हर्ट्ज के स्लाइडर की मैक्सिमम बूस्ट पोजीशन पर इसका गेन आया है बारह डी बी। इसी तरह से बारी बारी सभी फिल्टर्स को चेक करेंगे।
सभी फिल्टर्स की मैक्सिमम बूस्ट पोजीशन पर गेन देखते हैं। पहले इकतीस, बासठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ पचास, पाँच सौ, एक हज़ार, दो हज़ार, चार हज़ार, आठ हज़ार और यह है सोलह किलो हर्ट्ज़ पर। सभी पर गेन बारह डीबी आया है और ये हैं इस Equalizer के पीसीबी डिज़ाइन। मित्रों, जिनको यह डिज़ाइन चाहिए वे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करें। आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं और उनमें आपको क्या अच्छा या बुरा लगा, आप निसंकोच अपनी राय दें। पसंद आए हों तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें। वीडियो पूरा देखा करें जिससे आप पूरी बात समझ सकें। धन्यवाद और नए वर्ष की शुभकामनाएँ।